Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि Apne Facebook Account Ka Password Kaise Pata Karen. अगर आपको अपने Facebook अकाउंट का पासवर्ड याद नहीं है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको अपने Facebook अकाउंट का पासवर्ड पता चल जाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं कि हम अपने Facebook अकाउंट का पासवर्ड कैसे पता कर सकते हैं। और ये वीडियो बहुत ही अलग होने वाली है। आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी, उसमें लोग बताते हैं कि गूगल अकाउंट में चले जाइए या फिर आप अपने पासवर्ड मैनेजर में चले जाइए, वहाँ पर आपका पासवर्ड मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पर भी आपको पासवर्ड नहीं मिलता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको जो तरीका बताऊंगा उससे आपको आपके Facebook अकाउंट का पासवर्ड हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको कोने में तीन लाइन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि आपका फेसबुक पेज लॉगिन है या फिर फेसबुक प्रोफाइल। अगर फेसबुक पेज यहाँ पर लॉगिन है तो उसको स्विच कर लीजिएगा अपने फेसबुक प्रोफाइल पर। ओके, उसके बाद फेसबुक प्रोफाइल पर जब आप आ जाएंगे तो अब यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। अब आपको यहाँ सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स का। अब आप फिर से इस पर क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट सेंटर का। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मैं फेसबुक का फुल वर्जन वाला ऐप यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप फेसबुक लाइट यूज़ कर रहे हैं तो फेसबुक का फुल वर्जन से कीजिए, क्योंकि जो सेटिंग मैं बता रहा हूँ वो फुल वर्जन वाले ऐप से बता रहा हूँ। ओके, फेसबुक लाइट के लिए मैं अलग वीडियो कभी बना दूंगा। तो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में आने के बाद यहाँ पर अकाउंट सेंटर दिखेगा, यहाँ कहीं पर भी आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट सेंटर ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का। अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा चेंज पासवर्ड का। अब आपको चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। अब देखिए आपके मन में आ रहा होगा कि भाई हम चेंज पासवर्ड पर क्यों जा रहे हैं, तो वीडियो में बने रहिए, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। अब यहाँ से आपको अपने फेसबुक अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट भी यहाँ पर ऐड है, तो आप इससे कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर आपको अपने फेसबुक प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन मिलता है, current password, new password, retype password. अगर आपको पासवर्ड याद है तो आप यहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, लेकिन हमें अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता करना है, हमें पासवर्ड याद ही नहीं है। तो ऐसे में हम यूज़ करेंगे फॉरगेट योर पासवर्ड का ऑप्शन। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई सीधी सी बात है, फॉरगेट पासवर्ड करना है तो तू मुझे ऐसा क्यों बता रहा है कि फेसबुक पासवर्ड कैसे पता करें।
तो भाई देखिए, फॉरगेट पासवर्ड ही सबसे आसान तरीका है अपने Facebook Account Ka Password पता करने के लिए। बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा होगा कि पासवर्ड मैनेजर में आपका पासवर्ड है, जीमेल में आपका पासवर्ड मिल जाएगा, लेकिन देखिए आपका पासवर्ड वहां पर तभी मिलेगा जब आपने अपने पासवर्ड को वहां पर सेव किया होगा। अभी वो तरीका भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अगर आपका पासवर्ड वहां पर नहीं मिलता है तो यहाँ चेंज पासवर्ड में ही आपको आना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन ही इसीलिए होता है कि मान लीजिए अगर आप अपने Facebook Account Ka Password भूल जाते हैं तो यहाँ से उसको चेंज कर लीजिए, सिंपल सी बात है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ आपको फॉरगेट your password वाले ऑप्शन को क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए अब आपको ऑप्शन मिल जाएगा we can send you a login code. तो देखिए यहाँ पर आपका ईमेल आईडी शो हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको कंटिन्यू का बटन दिखेगा, आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो जो भी जीमेल आईडी आपके फेसबुक अकाउंट में लिंक होगा या जो भी फ़ोन नंबर लिंक होगा उस पर आपको एक कोड जाएगा छः अंक का, तो वो कोड आपको यहाँ पर पहले एंटर करना है। तो चलिए हम लोग अपना जीमेल ऐप ओपन कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आ चुका है कोड सैंतालीस छाछठ पैंसठ। तो अब इस कोड को आपको यहाँ पर एंटर करना है, सैंतालीस छाछठ पैंसठ मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। कोड को एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्रिएट न्यू पासवर्ड का। तो देखिए कितना सिंपल तरीका है ना, आप यहाँ से डायरेक्ट अपने फेसबुक पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। पुराना पासवर्ड आपको याद हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं, बस यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके यहाँ चेंज पासवर्ड पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर अब आपको न्यू पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप अपने फेसबुक अकाउंट का एक नया पासवर्ड डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड एंटर कर देता हूँ। तो मैंने न्यू पासवर्ड एंटर कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब देखिए यहाँ पर आपके जो Facebook Account Ka Password है वो चेंज हो जाएगा। अब आप इस पासवर्ड को याद करके रख लीजिए, बहुत ही ईजी तरीका है। अब चलिए वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ जहाँ पर आपका पासवर्ड सेव होता है। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में जीमेल ऐप को ओपन कर लेना है। जीमेल ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर प्रोफाइल आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ से वो जीमेल आईडी सेलेक्ट कर लीजिए जिसको आपने अपने फेसबुक अकाउंट में यूज़ किया है। उसके नीचे आपको गूगल अकाउंट्स या मैनेज your Google accounts का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। अब देखिए यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड मैनेजर। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके वो सारे पासवर्ड आ जाएंगे जो आपने सेव करके रखा होगा। तो देखिए इन सारे ऐप्स के मैंने पासवर्ड को सेव करके रखा है, इस वजह से यहाँ पर ये आ रहा है। अगर आपने अपने फेसबुक के पासवर्ड को भी सेव किया होगा लॉगिन करते वक्त तो यहाँ पर आपका Facebook का पासवर्ड मिल जाएगा। तो यहाँ से भी आप अपने Facebook Account Ka Password देख सकते हैं, लेकिन बहुत कम चांस है कि यहाँ पर आपका पासवर्ड हो। अगर आपने सेव किया होगा तो ही आपको मिलेगा, वरना वही तरीका काम आएगा जो मैंने आपको पहले बताया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।